हाय दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे MICHAEL ADDITION रिएक्शन। तो ये भी एक CONJUGATE ADDITION का ही टाइप है, बट ये होता है ऑर्गेनिक न्यूक्लियोफाइल और ऑर्गेनिक इलेक्ट्रोफाइल के बीच में, यानी कि जो न्यूक्लियोफिलिक साइड होगी वो भी कार्बन वाली होगी और इलेक्ट्रोफिलिक साइड भी कार्बन वाली होगी। तो जो न्यूक्लियोफाइल होता है उसको हम नाम देते हैं माइकल डोनर और इलेक्ट्रोफाइल को हम बोलते हैं माइकल एक्सेप्टर। तो जब भी ये दोनों रिएक्ट करेंगे हमेशा CONJUGATE ADDITION प्रोडक्ट ही बनेगा। तो यहाँ पे हम एग्जांपल ले लेते हैं न्यूक्लियोफाइल यानी माइकल डोनर का इनोलेट, और माइकल एक्सेप्टर में हम एग्जांपल ले लेते हैं कॉन्जुगेटेड कीटोन का। तो जब भी ये दोनों रिएक्ट किए तो इस वाले कार्बन यानी कार्बन न्यूक्लियोफाइल और ये हो गया यहाँ पे कार्बन वाली साइट, तो ये हो गया कार्बन कार्बन, इसलिए हम इसको बोलते हैं ऑर्गेनिक न्यूक्लियोफाइल और ऑर्गेनिक इलेक्ट्रोफाइल। तो इन्होंने आपस में रिएक्ट किया तो अब यहाँ पे इनोलेट बन गया। अब इनोलेट सॉल्वेंट में से या तो प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा या अगर इलेक्ट्रोफाइल प्रेजेंट होगा तो इलेक्ट्रोफाइल के साथ रिएक्ट करके one comma four addition product बना देगा या CONJUGATE ADDITION प्रोडक्ट बना देगा। तो यहाँ पे इस रिएक्शन में new carbon carbon bond form होता है। तो यहाँ पे जो बेस का यूज होता है यानी N A O H, K O H, L D A का यूज, इनका मोस्टली काम होता है यहाँ पे इनोलेट का फॉर्मेशन। जैसे कीटोन हुआ, इसमें अल्फा प्रोटॉन, तो अब ये बेस के साथ प्रेजेंट हो गए, यहाँ पे इनोलेट को फॉर्म कर देगा। तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ पे ऑर्गेनिक न्यूक्लियोफाइल या माइकल डोनर। तो अब यहाँ पे माइकल डोनर बनाएगा। तो बेस का जो मेन काम यानी स्ट्रॉन्ग बेस अल्कोक्साइड का जो हम यूज़ करते हैं या एलडीए का यूज़ करते हैं, वो मेन काम न्यूक्लियोफाइल बनाने में होता है। अब अगर यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल प्रेजेंट नहीं होगा तो प्रोटिक सॉल्वेंट का हम यूज़ करते हैं, जिससे कि प्रोटॉन को एक्सेप्ट करके ये इनोलेट स्टेबल हो जाए और कीटोन हमें दे दे। तो इनोलेट से ज़्यादा स्टेबल होता है क्या कीटोन। अब हम समझेंगे माइकल एक्सेप्टर को बट शॉर्ट में समराइज करके। तो अगर यहाँ पे देखो एल्कीन के साथ कॉन्जुगेशन में हो साइनाइड और नाइट्रो ग्रुप, तो इन दोनों के केस में हमेशा CONJUGATE ADDITION ही होगा, यानी कि जो न्यूक्लियोफाइल होगा वो हमेशा इस कार्बन पे अटैक करेगा, तो जिससे हमें CONJUGATE ADDITION मिलेगा। बट अगर कार्बोनिल प्रेजेंट हो तो डायरेक्ट और CONJUGATE ADDITION दोनों हो सकते हैं। तो यहाँ पे इसको देख लेते हैं यहाँ पे। तो अगर यहाँ पे कार्बन के सामने सी ओ सी एल प्रेजेंट हो, और एनहाइड्राइड प्रेजेंट हो या एल्डिहाइड प्रेजेंट हो, तो ये दोनों, ये तीनों ग्रुप होते हैं मोर रिएक्टिव। तो न्यूक्लियोफाइल डायरेक्ट इन्हीं पे अटैक कर लेता है क्योंकि ये होते हैं रिएक्टिव, तो इससे हमें मिलेगी सीधे डायरेक्ट एडिशन प्रोडक्ट। बट अगर प्रेजेंट हो कीटोन, एस्टर, एमाइड या एसिड, तो ये होते हैं लेस रिएक्टिव, तो न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है इस कार्बन पर, तो हमें मिलता है यहाँ पे CONJUGATE ADDITION. तो समरी के लिए या शॉर्ट में याद करने के लिए इतना ही काफ़ी है, क्योंकि ये होते हैं रिएक्टिव तो न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा यहाँ पे, और ये होते हैं लेस रिएक्टिव तो ये न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा इस कार्बन पे, यानी हमें मिलेगा CONJUGATE ADDITION. अब हम पढ़ लेते हैं कुछ कॉमन MICHAEL DONORS को जो माइकल एक्सेप्टर के साथ हमेशा CONJUGATE ADDITION रिएक्शन ही देंगे। तो पहला केस देख लेते हैं यहाँ पे डाई कार्बोनिल। तो देख लेते हैं यहाँ पे ये है उसका एसिडिक प्रोटॉन। अब मान लो हमने जब शुरुआत में बोला था कि एल्कोक्साइड या एलडीए का यूज़ करेंगे, तो ये क्या होते हैं, बेस, इस प्रोटॉन को रिमूव करेगा और यहाँ पे आ जाएगा नेगेटिव चार्ज इस कार्बन पे। तो ये नेगेटिव चार्ज इधर भी और इधर भी रेजोनेंस में जा सकता है, यानी डिलोकलाइज हो सकता है, जिसकी वजह से ये जो बेस बनेगा या न्यूक्लियोफाइल बनेगा ये हो जाएगा स्टेबल। तो ये अगर स्टेबल होगा तो लेस रिएक्टिव होगा, लेस रिएक्टिव होगा तो वीक बेस हो जाएगा। तो ये सब माइकल डोनर जो होते हैं वो स्टेबल और वीक बेस भी होते हैं। तो यहाँ पे प्रोटॉन निकला तो न्यूक्लियोफाइल बना। तो किन किन केस में बनेंगे हमारे पास माइकल डोनर, एक तो डाई कार्बोनिल के केस में, एक नाइट्रो एल्केन के केस में, ये प्रोटॉन जैसे रिमूव होगा यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आएगा और ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा, बट हमेशा माइकल एक्सेप्टर के साथ देगा CONJUGATE ADDITION रिएक्शन। तो उसी तरह से ये जब यहाँ से रिमूव होगा तो यहाँ पे भी नेगेटिव चार्ज आएगा, नेगेटिव सी एन, तो ये भी यहाँ से CONJUGATE ADDITION रिएक्शन देगा। इनामीन भी CONJUGATE ADDITION रिएक्शन देता है माइकल एक्सेप्टर के साथ। एल्कली इनोलेट मोस्टली लिथियम या सोडियम का यूज होता है, तो ये एल्कली इनोलेट है, ये भी क्या करेंगे यहाँ पे CONJUGATE ADDITION रिएक्शन देंगे। उसी तरह से सिलिल इनोल ईथर भी यहाँ पे CONJUGATE ADDITION रिएक्शन देगा। अब हम देखेंगे कि कब डायरेक्ट एडिशन पॉसिबल होगा। तो इसके दो केस है, एक तो लो टेम्परेचर होगा या स्ट्रॉन्ग बेस जैसे कि एल्किल लिथियम या ग्रिग्नार्ड रीजेंट प्रेजेंट हो। तो अभी हम एग्जांपल ले लेते हैं यहाँ पे इनोलेट का। तो यह है लिथियम इनोलेट यानी कि माइकल डोनर का। तो हम यहाँ पे टेम्परेचर के केस को डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे पहले हमने टेम्परेचर ले लिया माइनस सेवेंटी एट डिग्री सेल्सियस, यानी कि लो टेम्परेचर। तो लो टेम्परेचर पे होता है डायरेक्ट एडिशन पॉसिबल, तो इसलिए direct addition product high quantity में यहाँ पे बन रखा है, यानी इस न्यूक्लियोफाइल ने डायरेक्ट यहाँ अटैक किया, तो ये हो गया हमारा डायरेक्ट एडिशन प्रोडक्ट। तो जो फास्ट बनता है यानी टेम्परेचर पर डिपेंड नहीं करता और एकदम से बनता है, उसको हम बोलते हैं काइनेटिक प्रोडक्ट। यानी डायरेक्ट एडिशन जो होता है वो होता है यहाँ पे काइनेटिक प्रोडक्ट। अब हम टेम्परेचर बढ़ा लेते हैं, जैसे टेम्परेचर बढ़ाया हमें कॉन्जुगेट एडिशन जो प्रोडक्ट है वो हाई क्वांटिटी में मिला, तो ये बन गया हमारा थर्मोडायनेमिक प्रोडक्ट जो टेम्परेचर पर डिपेंड कर रहा है। जो रेट पर डिपेंड करता है वो होता है काइनेटिक प्रोडक्ट, जो टेम्परेचर पर डिपेंड करे वो होता है थर्मोडायनेमिक प्रोडक्ट। तो टेम्परेचर बढ़ाने पे हमें conjugate addition product high quantity में मिला, यानी इस न्यूक्लियोफाइल ने अटैक किया यहाँ पे। तो जब भी लो टेम्परेचर होगा या ये दो बेस स्ट्रॉन्ग बेस जैसे कि एल्किल लिथियम और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यूज होंगे तो ये मोस्टली हमें क्या देंगे, डायरेक्ट एडिशन देंगे। बट अगर यहाँ पे माइकल डोनर यूज़ किया जाए, माइकल डोनर यूज़ किया जाए तो हमें टेम्परेचर को भी ध्यान में रखना पड़ेगा, तो हमें टेम्परेचर थोड़ा सा हाई रखना पड़ेगा जिससे हमें कॉन्जुगेट एडिशन प्रोडक्ट ही मिले। बट अगर ये दोनों बेस प्रेजेंट हो गए तो ये हमेशा देंगे यहाँ पे डायरेक्ट एडिशन प्रोडक्ट। हम इनकी स्टीरियो केमिस्ट्री देख लेते हैं। तो ये हमारा माइकल डोनर, ये है हमारा माइकल एक्सेप्टर। तो अगर न्यूक्लियोफिलिक साइड और इलेक्ट्रोफिलिक साइड दोनों पे एल्किल ग्रुप जुड़ रखे हो तो ये दोनों या तो सिन हो सकते हैं या एंटी हो सकते हैं। तो ये प्रोडक्ट की स्टीरियो डिपेंड करेगी यहाँ पे इनोलेट की स्टीरियो पे। तो अगर जेड इनोलेट होगा, यानी कि ये है हमारा जेड इनोलेट और ये है हमारा ई इनोलेट। तो अगर जेड इनोलेट होगा तो हमें देगा एंटी फॉर्म, और अगर ई इनोलेट हुआ तो ये हमें देगा यहाँ पे सिन फॉर्म। तो ये दोनों प्रोसीड होते हैं इस एट मेंबर ट्रांजिशन स्टेट से। तो यहाँ पे हो गया एक दो तीन चार पाँच, मेटल छठा सात और ये आठ। तो ये हो गया इस तरह से रिंग बन जाएगी यहाँ पे एट मेंबर टाइप की। तो इसको हम बोलेंगे एट मेंबर ट्रांजिशन स्टेट। तो जब भी ये प्रोसीड होगा तो ये हमें देगा यहाँ पे एंटी। तो अगर हम इसको यहाँ पर रोटेट करें तो रोटेट करने पे देखेंगे कि ये ग्रुप और ये ग्रुप दोनों के दोनों एक ही साइड में है। जब ये वाला ग्रुप और ये वाला ग्रुप एक साइड में होगा, सेम यहाँ पे भी है। अगर ये दोनों ग्रुप हम यहाँ पे इस जो बीच में इस कार्बन कार्बन के बीच का बॉन्ड है इसको रोटेट करेंगे तो ये दोनों ग्रुप एक साइड में आ जाएंगे और ये दोनों हाइड्रोजन एक साइड में आ जाएंगे और ये दोनों ग्रुप सेम हो जाएंगे। तो जेड इनोलेट हमें देगा यहाँ पे एंटी फॉर्म और ई इनोलेट हमें देगा यहाँ पे सिन फॉर्म। तो आप इनको रोटेट करके देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। अब हम पढ़ेंगे मुकायामा MICHAEL ADDITION. तो जैसे मुकायामा एल्डोल रिएक्शन में उन्होंने देखा था कि मुकायामा ने यूज़ किया था सिलिल इनोल ईथर का एज ए न्यूक्लियोफाइल, तो सेम यहाँ पर भी उन्होंने यूज़ किया है सिलिल इनोल ईथर को एज ए न्यूक्लियोफाइल। तो जब भी ये माइकल एक्सेप्टर के साथ कॉन्जुगेट एडिशन देगा तो हमेशा बन रही थी एंटी फॉर्म, जब भी वो यूज़ करते चाहे वो जेड इनोलेट हो या ई इनोलेट हो, यानी ये जेड इनोलेट हो या ई इनोलेट हो, हमेशा एंटी फॉर्म ही बन रही थी। इसलिए बाद में इसमें मॉडिफिकेशन किया गया टाइटेनियम टेट्रा आइसोप्रोपोक्साइड का यूज़ करके। तो जब इसको यूज़ किया गया तो ये जेड इनोलेट हमें दे रहा था एंटी फॉर्म, जो अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने स्टीरियो देखी थी उसी तरह से। तो यहाँ पे भी जेड फॉर्म दे रही थी हमें एंटी। अगर यहाँ पे होती मान लो ई फॉर्म तो ये हमें देता यहाँ पे सिन हाई क्वांटिटी में। तो ये थे इसके, ये था मुकायामा MICHAEL ADDITION और ये है इसका मॉडिफिकेशन। तो MICHAEL ADDITION में मोस्टली इतना ही था। Thank you.